नमस्कार, आप देख रहे हैं citypostlive और मैं हूं आपके साथ हर्षिता प्रताप सिंह। प्रधानमंत्री narendra modi ने एक बार फिर से मुख्यमंत्री nitish kumar पर जमकर निशाना साधा है। बिना नाम लिए राजस्थान के पाली में चुनाव सभा को संबोधित करते हुए प्रधानमंत्री मोदी ने कहा कि घमंडिया गठबंधन का एक नेता है जो कि बिहार का मुख्यमंत्री भी है। उन्होंने पूर्व मुख्यमंत्री जो कि अति पिछड़ा दलित समाज से आते हैं उनके लिए ऐसी अभद्र भाषा का प्रयोग किया जो कि शायद आम जनता भी बातचीत के दौरान नहीं करता होगा। ये दूसरी बार है जब प्रधानमंत्री narendra modi ने किसी चुनाव सभा को संबोधित करते हुए nitish kumar पर इस तरह से निशाना साधा है। प्रधानमंत्री मोदी ने कहा कि उन्हें उनका अपमान करने में आनंद आता है। उन्होंने विधानसभा में ये सब बातें कही एक पूर्व मुख्यमंत्री के लिए। उन्होंने तो पाप किया, लेकिन कांग्रेस ने भी एक नेता के मुंह से इसके विरोध में एक शब्द भी नहीं निकला। कांग्रेस के पास यह बताने की बुद्धि नहीं है कि यह गलत था। इससे पहले मध्य प्रदेश की चुनावी रैली में प्रधानमंत्री ने बिहार विधानसभा में नीतीश के जनसंख्या नियंत्रण पर दिए गए बयान पर हमला किया था और ये कहा था कि इंडिया गठबंधन के नेता ने दुनिया के सामने भारत का अपमान किया है। नीतीश का नाम लिए बिना मोदी ने कहा कि किसी भी इंडिया गठबंधन के नेता ने उनकी अपमानजनक टिप्पणियों पर आपत्ति नहीं जताई। उन्हें कोई शर्म नहीं है, क्या वे इतने नीचे गिरेंगे? प्रधानमंत्री मोदी के इस बयान पर नीतीश की पार्टी JDU ने भी पीएम के बयान पर प्रतिक्रिया दी है। JDU प्रवक्ता अभिषेक झा ने कहा कि इन दिनों pm modi जीतन राम मांझी के लिए चिंतित दिख रहे हैं, लेकिन भाजपा चुप क्यों थी जब उसके एक विधायक ने पूर्व सीएम को जीतन राक्षस मांझी कहा था, जबकि एक अन्य बीजेपी नेता ने उनकी जीभ काटने की बात कही थी। वे किस तरह दलित सम्मान की बात कर रहे हैं? JDU प्रवक्ता ने कहा, जीतन मांझी को सम्मान देने वाली nitish kumar ही हैं, जिन्होंने मांझी को सीएम और उनके बेटे को मंत्री बनाया, लेकिन मांझी अब भाजपा के जाल में फंस गए और आए दिन बेबुनियाद बयान दे रहे हैं। भाजपा ने तो दलित नेता दिवंगत जगजीवन राम के नाम पर चलाए जा रहे कार्यक्रम का नाम भी बदल दिया। वहीं लालू की पार्टी राजद ने भी पीएम के बयान की निंदा की और लोगों को रामविलास पासवान की मौत के बाद दिल्ली पुलिस द्वारा उनके परिवार के साथ किए गए व्यवहार को याद दिलाया। राजद ने प्रवक्ता एजाज अहमद ने कहा, हर कोई जानता है कि मांझी जी को बिहार का सीएम किसने बनाया।
दरअसल विधानसभा में जनसंख्या नियंत्रण को लेकर nitish kumar जो बातें कह रहे थे, उसके दौरान उन्होंने कुछ ऐसी टिप्पणियां कर दी थी जिसको लेकर nitish kumar की लगातार निंदा की जा रही थी। और उसके बाद दूसरे ही दिन उन्होंने जीतन राम मांझी से सदन के अंदर तू तड़ाक करके बात किया था और कहा था कि मेरी बेवकूफ़ी के वजह से ये मुख्यमंत्री बना, जिसको लेकर लगातार nitish kumar की आलोचना हो रही है। ये कहा जा रहा है कि उन्होंने दलित नेता का अपमान किया, जिसको लेकर ये दूसरी बार है जब प्रधानमंत्री मोदी ने nitish kumar पर निशाना साधा है और कहा है कि उन्हें उनका अपमान करने में मजा आता है। साथ ही कांग्रेस को घेरते हुए भी उन्होंने कहा कि nitish kumar ने तो जो किया वो गलत था, लेकिन वहीं कांग्रेस की ओर से भी एक भी नेता ने nitish kumar के इस बयान की निंदा नहीं की। उन्हें इतनी बुद्धि ही नहीं कि वो समझ पाए कि nitish kumar ने जो किया, जो कहा वो गलत था। प्रधानमंत्री मोदी के बयान पर JDU और आरजेडी दोनों की प्रतिक्रिया भी सामने आई है। क्या कुछ प्रतिक्रिया दोनों पार्टियों की तरफ से आई है, ये हमने आपको बताया इस रिपोर्ट में। फिलहाल इस खबर में इतना ही। आप आगे की खबरों के लिए देखते रहिए citypostlive. इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।